राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि नवरात्रियों में माँ के आगे नौ दिन तक अखंड ज्योति जलाई जाती है। इस ज्योति को जलाने का क्या नियम है और ये क्यों जलाई जाती है और उसका क्या महत्व है, दोस्तों आज हम आपको पूरा विस्तार से बता रहे हैं। दोस्तों, Shardiya Navratri 2022 की शुरुआत आने ही वाली है। इस दौरान माँ के सामने अखंड ज्योति भी जलाई जाती है। माँ के सामने अपनी श्रद्धा प्रकट करने के लिए तमाम तरीके हैं और इन्हीं में से एक है akhand Jyoti का जलाना। ये वो ज्योति होती है जो माँ के आगे नवरात्रि में दिन रात जलती रहती है। इसे कभी भी बुझने नहीं देना चाहिए। लगातार जलने की वजह से इसे अखंड ज्योति कहा जाता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो याद रखें कि इस दौरान घर में कभी ताला नहीं लगाना चाहिए। इसके पीछे धारणा यही है कि परिवार के सदस्यों की गैर मौजूदगी में अगर ये ज्योति बुझ जाए तो अपशगुन माना जाता है। बता दें कि नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के जिन स्वरूपों की पूजा होती है उनमें से माता शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी माता, कालरात्रि, महागौरी और सिद्धिदात्री देवी होती हैं। नवरात्रों में नौ दिनों तक देवी माता जी को विशेष श्रृंगार कराना चाहिए। चोला, फूलों की माला, हार और नए कपड़े से माता जी का श्रृंगार किया जाता है। वहीं नवरात्रि में देसी गाय के घी से akhand Jyoti जलाना माँ भगवती को बहुत प्रसन्न करने वाला कार्य होता है। लेकिन अगर गाय का घी नहीं है तो अन्य घी से भी माता का अखंड ज्योति आप पूजा स्थान पर जला सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि akhand Jyoti जलाने का क्या महत्व होता है। हर पूजा में दीपक का विशेष महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि पूजा में यह भक्त की भक्ति और श्रद्धा का प्रतीक होता है। इसीलिए दीपक के बिना कोई भी पूजा नहीं होती है। नवरात्रि नौ दिनों तक होती है, इसीलिए akhand Jyoti जलाई जाती है और ये पूरे नौ दिनों तक रात दिन जलती रहती है, इसीलिए इसे अखंड ज्योति कहते हैं। ऐसी मान्यता है कि अखंड संकल्प लेकर कलश स्थापना करते हुए akhand Jyoti जलाई गई है तो व्रत की समाप्ति तक इसे बुझने नहीं देना चाहिए। यह पूजा में विघ्न का प्रतीक है और आने वाले समय में संकटों का संकेत देता है। इसीलिए जब भी नवरात्रि का संकल्प करें तो अखंड दीपक जरूर जलाएं और इसके नियमों का पालन अवश्य करें। कैसे जलाएं akhand Jyoti? ज्योति आइए जानते हैं। अक्सर लोगों को लगता है कि akhand Jyoti सिर्फ पीतल के दीपक में ही जलाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। पीतल को शुद्ध माना जाता है, इसीलिए पूजा में इससे बने पात्रों का प्रयोग किया जाता है। अगर आप पीतल का दिया नहीं जला सकते तो मिट्टी का भी दीप पात्र भी ले सकते हैं। अगर मिट्टी का दीपक जला रहे हैं तो इसमें अखंड ज्योति लगाने से 24 घंटे पहले से ही साफ जल से भरे किसी बर्तन में पानी में पूरी तरह से डिबोकर रख दें। दरअसल भट्टी से निकलते हुए मिट्टी के बर्तन सोखते की तरह काम करते हैं, इसीलिए आप पानी में भिगोए बिना आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो जितना तेल जलने में इस्तेमाल होगा उतना ही यह पात्र सोख लेगा। इसीलिए 24 घंटे इसे भिगोने के बाद ही पानी से निकालें और किसी साफ कपड़े से पोंछकर फिर सुखा ले। आइए जानते हैं akhand Jyoti jalane ki vidhi. अखंड ज्योति का यह दिया कभी खाली ज़मीन पर नहीं रखा जाता है, इसीलिए आप चाहें तो चौकी या पटरे पर इसे जला रहे हो तो दिए को रखने के लिए आप अष्टदल अवश्य बनाएं। ये अष्टदल आप गुलाब या रंगे हुए चावलों से बना सकते हैं। पीले या लाल चावलों से अष्टदल बना लें या फिर चावलों से रंगोली बना लें। उसके ऊपर akhand Jyoti रखें। akhand Jyoti में जलने वाला दिया कभी बुझना नहीं चाहिए, इसीलिए इसकी बाती विशेष होती है। यह रक्षा सूत्र से बनाई जाती है। सवा हाथ का रक्षा सूत्र पूजा में प्रयोग किए जाने वाला कच्चा जो धागा होता है उसी को रक्षा सूत्र कहते हैं। उसे लेकर सावधानी पूर्वक अपने हाथों से बाती बनाइए और दिए के बीचों बीच रखें। घी या तिल के तेल या सरसों का तेल का करें akhand Jyoti में प्रयोग। किसी भी पूजा में दीपक के लिए शुद्ध घी का प्रयोग किया जाना बहुत ही अच्छा माना जाता है, लेकिन अगर घी ना जला सके तो तिल का तेल भी या सरसों का तेल भी जला सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि akhand Jyoti को कहाँ रखें। आप घी या तेल का दीपक जला रहे हैं, इसी से देवी के सामने दीपक रखे जाने का स्थान तय होता है। ऐसी मान्यता है कि अगर घी का दीपक जलाया जाए तो यह देवी की दाईं ओर रखा जाना चाहिए, लेकिन अगर दीपक तेल का है तो इसे बाईं ओर रखें। दोस्तों, akhand Jyoti जलाने का सही तरीका क्या है, आइए जानते हैं। दीपक जलाने से पूर्व की सभी तैयारियां पूरी होने के पश्चात इसे जलाने की बारी आती है। इसके लिए भी एक खास नियम का पालन किया जाना चाहिए। सबसे पहले हाथ जोड़कर श्री गणेश, माता दुर्गा और शिव जी का ध्यान करें। अगर किसी विशेष मनोकामना के साथ आप akhand Jyoti जला रहे हो तो उसे भी मन में सोच लें और माता से प्रार्थना करें कि पूजा की समाप्ति के साथ ही वह पूर्ण हो जाए। अब माँ दुर्गा का मंत्र जान लीजिए। ओम जयंती माँ मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। इस मंत्र का उच्चारण करते हुए ही आपको अखंड ज्योति का दीपक जलाना है। ये जानकारी आप सभी को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय माता रानी अवश्य लिखिएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।